हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone अगर आपने लिया हुआ है और अगर आपको डिफ़िकल्टी आ रही है इसका डेटा अपने विंडोज़ के पीसी या फिर मैकबुक पे ट्रांसफ़र करने में, या फिर वहाँ से जो डेटा है जैसे मूवीज़ है, videos है, म्यूज़िक है, photos है, आपके iPhone पे वापस ट्रांसफ़र करने के लिए, तो जो सॉफ्टवेयर मैं आपको आज बताने वाला हूँ उसके ज़रिए से आप इसको काफ़ी इजीली कर सकते हो। अगर आप करना चाहते हैं iTunes से या फिर फाइंडर से, तो वो चीज़ आप कर सकते हो, एप्पल का जो फ्री सॉफ्टवेयर आता है उससे, लेकिन इतना अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड वे में वो चीज़ वो नहीं करता है। और इसमें जो जो फीचर्स एक्स्ट्रा दिए हुए हैं वो भी जो है इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए आपको वीडियो में बताता हूँ किस तरीके से हम अपने iPhone का सारा डेटा विंडोज़ या Mac के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकते हैं और रिटर्न वहाँ से जो है अपने iPhone के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा दोस्तों एक लिंक, वहाँ से जाके इस सॉफ्टवेयर का ट्रायल वर्जन आप अपने विंडोज़ पीसी या Mac पे डाउनलोड कर सकते हैं और इसको ट्राई कर सकते हैं परचेस करने के पहले। तो यह है दोस्तों EaseUS MobiMover का इंटरफेस। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी है। बस अपने iPhone को यहाँ पे कनेक्ट कर दो, यहाँ पे आपको ट्रस्ट करना है अपने computer को, Mac को, और उसके बाद इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपके iPhone का सारा कंटेंट जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा। कंटेंट मैनेजर है यहाँ पे जो आपके सामने नज़र आ रहा है आपको, जहाँ पे ऑडियो है, पिक्चर्स है, videos है, सारी चीज़ें आप अपने पीसी या मैकबुक से अपने iPhone पे एक्सेस कर सकते हो और बहुत ही इजीली मैनेज कर सकते हो। सपोज़ आपको photos और उसके एल्बम्स को मैनेज करना है, अलग-अलग नए एल्बम्स बनाना है, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आपको कन्फ्यूजन लगता है कि व्हाट्सएप के इमेजेस अलग होने चाहिए और दूसरे इमेजेस अलग होने चाहिए, तो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। आपके सारे एप्लीकेशंस को यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो, कौन से एप्लीकेशन को डिलीट करना है, कौन से एप्लीकेशन को एडिशनली इंस्टॉल करना है, सब चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो बड़े स्क्रीन पे बहुत ही ईजिली इसको एक्सेस करके। कंटेंट मैनेजर से ही आप जो photos, videos, म्यूज़िक है आपके फ़ोन पे, वो भी अपने Mac या पीसी पे ट्रांसफ़र कर सकते हो। यहाँ पे कुछ photos है जो ट्रांसफ़र करके आपको दिखाता हूँ, और उसके बाद उसको ढूंढना भी बहुत ईजी है क्योंकि ऑटोमेटिकली ये आपके सामने वो फोल्डर को जो है ओपन कर दिया। ट्रांसफ़र टू Mac या पीसी पे क्लिक कीजिए, ट्रांसफ़र सक्सेसफुल आपका हो जाएगा। इमीडिएटली व्यू फाइल्स पे क्लिक करेंगे तो वो फोल्डर जो है आपके सामने आ जाएगा, तो उसको ढूंढने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे देख सकते हैं सारे photos जो है सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो गए पीसी पे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ फ़ोन टू Mac ट्रांसफ़र या फ़ोन टू पीसी ट्रांसफ़र का ऑप्शन। अगर विंडोज़ पीसी है, मैकबुक है, जो भी है, अपने iPhone का जो भी डेटा आपको उसके ऊपर करना है बैकअप बहुत ईजीली कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो भी टाइप का फाइल जो है बैकअप करना है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए, सपोज ऑडियो, और यहाँ पे ट्रांसफ़र पर क्लिक कीजिए। ट्रांसफ़र होते ही यहाँ पे व्यू फाइल्स का ऑप्शन आएगा, जिस फोल्डर के अंदर वो फाइल्स ट्रांसफ़र हुए हैं यहाँ पे आपको सारी चीज़ें नज़र आ जाएगी। तो कोई भी चीज़ यहाँ से आपके हाथ से जो है वो मिस नहीं होगी। अब देख लेते हैं गाइस सबसे डिफिकल्ट चीज़ जो आप लोगों को लगती है कि मैकबुक है आपके पास या विंडोज़ पीसी है, तो किस तरीके से आप अपने मैकबुक या विंडोज़ से अपने फ़ोन पे डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बहुत लोगों को समझ में नहीं आता, तो यहाँ पे बहुत ही ईजी है। Mac टू फ़ोन सिलेक्ट कर लीजिए या विंडोज़ टू फ़ोन सिलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपको फोल्डर बताएगा उसमें से जो चीज़ आपको सिलेक्ट करनी है वो करके सिर्फ ट्रांसफ़र पे आपको हिट करना है। ये चीज़ जो है ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएगी। जैसे हमने यहाँ पे वीडियो ट्रांसफ़र किया और आपके फ़ोन में कहाँ पे होता है वीडियो वो भी आपको बता देगा। जैसे हमने यहाँ पे वीडियो ट्रांसफ़र किया था अपने iPhone 12 पे, तो यहाँ पे जो एप्पल टीवी एप्लीकेशन है उसमें वो वीडियो जो है सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो गई और यहाँ पे जो है आप उसको प्लेबैक भी कर सकते हैं ईजिली। तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। फ़ोन टू फ़ोन ट्रांसफ़र का ऑप्शन भी है। दो आईफोन्स आपके पास है, दोनों कनेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे जो है कौन सा iPhone से किस iPhone पे जाना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सारा डेटा आ जाएगा। फिर इसमें से आप सिलेक्ट कर लीजिए कि ऑडियो फाइल आपको ट्रांसफ़र करना है, वीडियो ट्रांसफ़र करना है, फोटो ट्रांसफ़र करना है। ये बहुत ज़्यादा ईजी है। इसमें आप क्या है ऑर्गेनाइज तरीके से, जैसे पुराने iPhone में था वैसे ही नए iPhone में कोई पर्टिकुलर चीज़ आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पूरा ट्रांसफ़र करना है तो आपको मालूम है कैसे करना है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको कोई पर्टिकुलर चीज़ ट्रांसफ़र करनी है तो ये मेथड जो है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अगर आपके पास विंडोज़ पीसी है तो इसका जो विंडोज़ वर्जन है इसमें Mac वर्जन से ज़्यादा ऑप्शन आपको देखने मिलेंगे। जैसे बैकअप मैनेजर है तो iPhone का सारा डेटा आप विंडोज़ पीसी पे बैकअप कर सकते हो, और व्हाट्सएप मैनेजर है जिसमें आप अपने व्हाट्सएप का सारा डेटा अपने विंडोज़ के पीसी पे बैकअप भी कर सकते हो और उसी के साथ वापस आपको अपने iPhone पे अगर उसको रिस्टोर करना है तो वो भी कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आपको आईक्लाउड के ऊपर जो है निर्भर नहीं रहना पड़ता, अपने विंडोज़ के हार्ड डिस्क में आप सारा डेटा का बैकअप ले सकते हो बहुत ही ईजिली। दोस्तों है ना काफ़ी ईजी और simple to use software EaseUS का MobiMover प्रो, और ये सॉफ्टवेयर का जो एनुअल प्लान है वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मुझे लगता है, आप ले सकते हैं अगर आपको वो चीज़ लेनी है। तीन कंप्यूटर्स पे आप इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इनका एक मोबी अनलॉक नाम का सॉफ्टवेयर भी है जिससे अगर आप अपने iPhone का पासवर्ड वगैरह कभी भूल जाए तो उसको भी ईजिली अनलॉक कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है लिंक, वहां से जाके डाउनलोड करके इंस्टॉल करके ट्राई जरूर कीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.